Hello, welcome back to mission success. तो आज हम पढ़ेंगे 21 जनवरी 2022 से रिलेटेड सारे important current affair with explanation. इसको हम पढ़ेंगे तो सबको आपको ध्यान से सुनना है, ईच एंड एवरी डिटेल, क्योंकि उसके बाद हम सॉल्व करेंगे एमसीक्यू भी, जिसमें आपके जितने भी करंट अफेयर आपने पढ़े होंगे उसके आपको कितना लर्न हुआ है वो सब वहाँ पे पता चल जाएगा, आपकी एक अच्छी रिवीजन हो जाएगी जब हम एमसीक्यू भी सॉल्व करेंगे इसके बाद। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट करें स्टार्ट करते हैं। तो पहला करंट अफेयर है हमारा कि भारत ने किस राज्य के बालासोर तट से सुपरसोनिक ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल के नए संस्करण का सफल परीक्षण किया है। तो उसका राइट आंसर क्या हो गया है? उड़ीसा। उड़ीसा ने उड़ीसा के बालासोर तट के सुपरसोनिक ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल के नए संस्करण का सफल परीक्षण किया गया है। आइए इसके बारे में डिटेल देखते हैं। तो भारत ने उड़ीसा के बालासोर तट से सुपरसोनिक ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल के नए संस्करण का सफल परीक्षण किया है, जबकि इससे पहले 11 जनवरी 2022 को भारतीय नौसेना के आईएनएस विशाखापट्टनम युद्धपोत से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया था। और इस ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण भारत और रूस द्वारा संयुक्त उद्यम के तहत किया गया है। तो कौन से तट से किया गया है इसका परीक्षण? उड़ीसा के बालासोर तट से। और किन दो देशों के बीच का है ये? भारत और रूस के। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, आपको याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला करंट अफेयर है कि किस भाषा के कॉमिक्स कलाकार नारायण देवनाथ का हाल ही में निधन हो गया है। तो ये किस भाषा के कलाकार थे? तो ये बंगाली भाषा के कॉमिक कलाकार थे। आइए इनके बारे में डिटेल्स देखते हैं। तो बंगाली भाषा के कॉमिक्स कलाकार व लेखक और चित्रकार नारायण देवनाथ, यहाँ पर टाइपिंग एरर हो गया, नारायण देवनाथ का हाल ही में कितनी एज में? 97 वर्ष, यानी कि 97 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। उनके हांडा भोंडा, बंटुल द ग्रेट और नॉन्टे फोंटे बहुत लोकप्रिय हुए थे। ये कॉमिक उनकी बहुत लोकप्रिय हुई थी। उनके पास हांडा भोटा कॉमिक्स श्रीलंका के श्रृंखला के लिए एक व्यक्तिगत कलाकार द्वारा सबसे लंबे समय तक चलने वाली कॉमिक्स का रिकॉर्ड है। तो ये उनके बारे में कुछ डिटेल्स हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि कौन से भाषा के कॉमिक कलाकार थे नारायण देवनाथ जी। तो आपको याद रखना है बंगाली भाषा के। चलिए नेक्स्ट करंट अफेयर देखते हैं। अगला है सीआरएम एंड नेक्स्ट सॉल्यूशन और किस बैंक ने हाल ही में सर्वश्रेष्ठ सीआरएम यानी कि ग्राहक संबंध प्रबंधन प्रणाली कार्यान्वयन के लिए आईबीएसआई इनोवेशन अवार्ड 2021 जीता है। तो कौन से बैंक ने जीता है? एक्सिस बैंक ने। ओके, आइए इसकी डिटेल्स देखते हैं। तो सीआरएम नेक्स्ट सॉल्यूशन और एक्सिस बैंक ने हाल ही में वैश्विक बैंकरों और आईटी सलाहकारों के लिए सबसे प्रमुख पुरस्कारों में से एक आईबीएसआई इनोवेशन अवार्ड 2021 जीता है। कौन सा अवार्ड जीता है? आईबीएसआई इनोवेशन अवार्ड। उन्होंने ये पुरस्कार किस लिए जीता? तो उन्होंने ये पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ सीआरएम यानी कि ग्राहक संबंध प्रबंधन प्रणाली कार्यान्वयन के लिए उनको ये दिया गया है। ओके, सो ये कौन से बैंक के साथ हुआ है? एक्सिस बैंक, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
अगला है प्रसिद्ध पर्यावरणविद और किस आंदोलन के प्रचारक प्रोफेसर एम के प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया है। तो कौन से आंदोलन से जुड़े थे ये? साइलेंट वैली बचाओ आंदोलन से ये जुड़े थे। कौन? प्रोफेसर एम के प्रसाद जी। तो इनकी डिटेल्स देखते हैं। तो लोकप्रिय विज्ञान आंदोलन केरल शास्त्र साहित्य परिषद का भी इन्होंने नेतृत्व किया था और प्रोफेसर एम के प्रसाद ने कालीकट विश्वविद्यालय के प्रति कुलपति के रूप में भी इन्होंने कार्य किया था। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या निकल के आता है कि ये कौन से आंदोलन से जुड़े थे? तो साइलेंट वैली बचाओ आंदोलन से जुड़े थे। या ये भी पूछा जा सकता है कि साइलेंट वैली बचाओ आंदोलन से जुड़े हुए कौन थे जिनका निधन हो गया अभी, तो उनका नाम क्या है? प्रोफेसर एम के प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया। क्वेश्चन देखिए किसी भी तरह से फ्रेम हो सकता है, तो सारे एस्पेक्ट हमको उसके याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं करंट अफेयर। तो अगला करंट अफेयर है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में इरडा में कितने करोड़ रुपए के निवेश करने की मंजूरी दी है? तो यहाँ पे इरडा को पंद्रह सौ करोड़ रुपए के निवेश करने की मंजूरी दी है। देखिए इससे इरडा सालाना जो है दस हजार दो सौ नौकरियां पैदा करने में मदद करेगा और लगभग seven point forty nine, सात पॉइंट उनचास मिलियन टन प्रति वर्ष के बराबर कार्बन उत्सर्जन को कम करेगा। तो यहाँ पे आपको अमाउंट याद रखना है कि कितने करोड़ रुपए का निवेश करने की मंजूरी दी है इरडा में, पंद्रह सौ करोड़ रुपए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है, यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग है ना, इसको हटा दीजिए। किस मंत्रालय ने हाल ही में ओपन डेटा वीक की घोषणा की है? बताइए कौन से मंत्रालय ने की है? तो केंद्रीय आवास और शहरी मंत्रा शहरी मामलों के मंत्रालय ने ओपन डेटा वीक की घोषणा की है। चलिए इनकी डिटेल्स देखें। तो जिसमें सभी सौ स्मार्ट शहरों की भागीदारी दिखाई देगी और इसका उद्देश्य क्या है कि भारतीय शहरों को डेटा स्मार्ट बनाने की दिशा में एक सहयोगात्मक प्रयास सुनिश्चित करना है। तो ओपन डेटा किस चीज से रिलेटेड है? ओपन डेटा वीक की घोषणा कौन से मंत्रालय ने की है? केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है, किस लेफ्टिनेंट जनरल को अगला थल सेना उप प्रमुख चुना गया है? तो किनको चुना गया है? लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे जी को। Okay, so lieutenant general Manoj Pande को अगला थल सेना, थल सेना का उप प्रमुख चुना गया है। चलिए इनकी डिटेल्स देखते हैं। तो लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे को हाल ही में अगला थल सेना उप प्रमुख चुना गया है और वो लेफ्टिनेंट जनरल सीपी मोहंती के उत्तराधिकारी होंगे, जो 31 जनवरी को सेवानिवृत्त से, सेवानिवृत्त होने वाले हैं। ओके, अगला है कि पॉइंट जनरल पांडे को दिसंबर उन्नीस सौ बयासी में 1982 में कोर ऑफ इंजीनियर्स में नियुक्त किया गया था। तो यहाँ पे आ, लेफ्टिनेंट जनरल जो है अगले थल सेना उप प्रमुख को किसको चुना गया है? लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे को। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है कौन सा देश एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप 2020 की मेजबानी करेगा? तो कौन करेगा? भारत। भारत जो है <clears throat> भारत जो है एफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप 2022 की मेजबानी करने वाला देश है। और ये देखिए भारत के मुंबई, नवी मुंबई और पुणे में एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप 2022 की भारत मेजबानी करने वाला है। और इस टूर्नामेंट में 12 टीमें ट्रॉफी के लिए प्रतिस्पर्धा करेंगी, यानी 12 टीमों के बीच ये कंपटीशन होने वाला है। तो कौन है जो एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप 2022 की मेजबानी करेगा? तो राइट आंसर क्या हो गया है? भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि किस देश के ईसाई डेमोक्रेट रोबर्टा मेट्सोला को हाल ही में यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष चुना गया है? तो किसको चुना गया है यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष? माल्टा को। ओके, किस देश की ईसाई डेमोक्रेटिक रोबर्टा मेट्सोला को हाल ही में यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष चुना गया है? तो माल्टा को। उनके बारे में जानकारी देखते हैं कि माल्टा की ईसाई डेमोक्रेटिक रोबर्टा मेट्सोला को हाल ही में यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष चुना गया है और वे इस पद पर निर्वाचित होने वाली केवल तीसरी महिला हैं। वह यूरोपीय संसद की सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भूलिएगा मत। वह यूरोपीय संसद की सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति हैं और मेट्सोला संसद के सबसे बड़े समूह की उम्मीदवार थी। ओके, तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके अंदर, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है कि किस आ, किस देश ने हाल ही में एरो थ्री का सफल उड़ान परीक्षण पूरा कर लिया है? तो इजराइल ने एरो थ्री का सफल उड़ान परीक्षण पूरा कर लिया है। राइट आंसर है इसका इजराइल। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। तो इजराइल के इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने हाल ही में मध्य इजराइल में एरो थ्री का सफल परीक्षण पूरा कर लिया है और रक्षा मंत्रालय की मिसाइल रक्षा संगठन और अमेरिकी मिसाइल रक्षा एजेंसी के बीच एक संयुक्त परियोजना में विकसित किया गया था। एरो थ्री का पहली बार फरवरी 2018 में सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। ओके, तो एरो इंडिया का सफल परीक्षण किसने पूरा किया? इजराइल ने। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो now it's time to quiz. अब देखते हैं आपको कितने करंट अफेयर लर्न हुए हैं। ये बहुत अच्छी रिवीजन होने वाली है आपकी, आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने करंट अफेयर्स लर्न हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत ने किस राज्य के बालासोर तट बालासोर तट से सुपरसोनिक ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल के नए संस्करण का सफल परीक्षण किया है? बताइए। ऑप्शन फर्स्ट है Kerala, option two Odisha, option three Arunachal Pradesh, option fourth Gujarat. बताइए कौन से तट से किया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो गया है? ऑप्शन टू उड़ीसा के बालासोर तट से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से किस भाषा के कॉमिक्स कलाकार नारायण देवनाथ का हाल ही में निधन हो गया? बताइए, हम पढ़ चुके हैं। तो वो किस भाषा से जुड़े थे? हिंदी भाषा, उर्दू भाषा, बंगाली भाषा या तमिल भाषा?
वेरी गुड, तो इसका राइट आंसर हो गया यहाँ पे ऑप्शन थ्री यानी बंगाली भाषा के वो कॉमिक कलाकार थे। अगला देखते हैं, सीआरएम एक नेक्स्ट सॉल्यूशन और किस बैंक ने हाल ही में सर्वश्रेष्ठ सीआरएम यानी कि ग्राहक संबंधन प्रबंधन प्रणाली कार्यान्वयन के लिए आईबीएसआई इनोवेशन अवार्ड 2021 जीता है? तो बताइए किसने जीता है, कौन से बैंक ने? Bank of Baroda, bank of Canara bank या यस बैंक या Axis bank? So right answer क्या है यहाँ पे? ऑप्शन फोर एक्सिस बैंक ने सर्वश्रेष्ठ सीआरएम प्रणाली कार्यान्वयन के लिए आईबीएसआई इनोवेशन अवार्ड को जीता है। चलिए अगला देखते हैं। नेक्स्ट है प्रसिद्ध पर्यावरणविद और किस आंदोलन के प्रचारक प्रोफेसर एम के प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया है? किस आंदोलन से जुड़े थे ये? सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, आजाद हिंद फौज या फिर साइलेंट वैली बचाओ? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर यानी साइलेंट वैली बचाओ आंदोलन से प्रोफेसर एम के प्रसाद जुड़े थे, जिनका अब निधन हो गया है। नेक्स्ट है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में इरडा में कितने करोड़ रुपए के निवेश करने की मंजूरी दी है? फर्स्ट है 500 करोड़ रुपए, ऑप्शन टू 1500 करोड़ रुपए या 2500 करोड़ रुपए या फिर 3500 करोड़ रुपए। बताइए कितने करोड़ की मंजूरी दी थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड यानी 1500 करोड़ रुपए को निवेश को मंजूरी दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में ओपन डेटा वीक की घोषणा की है? बताइए ओपन डेटा वीक की इनमें से कौन से मंत्रालय ने घोषणा की थी? जनजाति ऑप्शन फर्स्ट जनजातीय मंत्रालय, ऑप्शन सेकंड शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन थर्ड रेल मंत्रालय, ऑप्शन फोर्थ केंद्रीय आवास और शहरी मंत्रालय मामलों के मंत्रालय। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने हाल ही में ओपन डेटा वीक की घोषणा की थी। नेक्स्ट है, इनमें से किस लेफ्टिनेंट जनरल को अगला थल सेना उप प्रमुख चुना गया है? First option first lieutenant general Sanjay Singh, lieutenant general Sanjeet Verma, lieutenant general Vijay Singh या लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। बताइए। तो इसका राइट आंसर हो गया है option four lieutenant general Manoj Pande को अगला थल सेना उप प्रमुख चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप 2022 की मेजबानी करेगा? Option first Japan, option second चीन, ऑप्शन थर्ड अमेरिका या ऑप्शन फोर्थ भारत। बताइए कौन सा देश मेजबानी करने वाला है एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप 2022 की? तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन फोर्थ भारत मेजबानी करने वाला है अगले एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश की ईसाई डेमोक्रेट रोबर्टा मेट्सोला को हाल ही में यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष चुना गया है? तो option first Maldives, option second Japan, option C third चीन या ऑप्शन फोर्थ माल्टा। बताइए कौन से देश की? Option fourth Malta is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो निम्न में से किस देश ने हाल ही में एरो थ्री का सफल उड़ान परीक्षण पूरा कर लिया है? ऑप्शन फर्स्ट इराक ने, ऑप्शन सेकंड ईरान ने, ऑप्शन थर्ड इसराइल ने, ऑप्शन फोर्थ जापान ने।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, इजराइल ने एरो थ्री का सफल परीक्षण, उड़ान परीक्षण पूरा कर लिया है। So thanks for watching guys. अगर वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। ऐसी वीडियो हम आपके लिए रोज़ लाते रहेंगे। और कैसी लगी आपको वीडियो तो कमेंट में ज़रूर हमें कमेंट करके बताइएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिएगा अगर अच्छी लगे तो। Thanks for watching, thank you.